Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of Bas 5 minute. तो आज के बस 5 मिनट में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं जरा इसे देखते हैं। सबसे पहले हम एक न्यूज़ को डिस्कस करेंगे और उसके बाद जानेंगे INS Sandhayak के विषय में, और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे Garden Reach Shipyard Builders जो है इंजीनियरिंग है उसके विषय में डिस्कस करेंगे कि जो हमारा GRSE क्या है, वो क्या है और कब ये बना और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमारे एग्जामिनेशन में, में भी आ सकते हैं, उसे डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं जरा। सबसे पहले न्यूज़ को देखते हैं। न्यूज़ में पिछले दिनों पीआईबी में खबर आई जिसका हेडिंग था first of the four ships under survey vessel project of Indian Navy launch in the presence of रक्षा राज्य मंत्री GRSE Kolkata. जल्दी ही जो INS Sandhayak है उसे इंडियन नेवी में शामिल कर लिया गया है। इससे पहले हमने आपके साथ आईएनएस बेला और आईएनएस विशाखापत्तनम डिस्कस किया था, उसी कड़ी में इसे हम INS Sandhayak को भी आज डिस्कस करते हैं। तो हमारी ये न्यूज़ हमारे लिए कहाँ इंपॉर्टेंट है जरा देखते हैं। न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स लेवल पे, मे भी संधायक के विषय में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाए प्री बेसिस पे, और साथ ही साथ जो हमारा जीएस पेपर 2 है उसके सिलेबस के कुछ पार्ट्स को ये न्यूज़ कवर करता है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहले हम INS Sandhayak के विषय में थोड़ा कुछ पॉइंट जानते हैं। देखिए INS Sandhayak जैसा कि हमने कहा कि चार फोर सर्वे विसल बनाने हैं GRSE को, और इसी कंटेक्स्ट में जो हमारा दिसंबर 5 को INS Sandhayak पहला जो सर्वे वेसल है उसे शामिल किया गया इंडियन नेवी में। और आगे देखते हैं, ये पूरी तरीके से GRSE द्वारा डिजाइन किया गया है। जो भी हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री है उसके जो भी मानक वगैरह हैं उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और साथ ही साथ कहा गया है, आगे जरा देख लेते हैं कि इस GRSE और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बीच में ये एग्रीमेंट कब हुआ था कि आखिर जब कब चार सर्वे विसल बनाने हैं भाई। ये हुआ था हमारा थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर 2018 को 2435 करोड़ रुपीज़ का एक समझौता हुआ था GRSE और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बीच में। इसमें कहा गया था कि GRSE ministry of defence को चार सर्वे विसल बनाकर देगी, जिसमें पहला विसल INS Sandhayak के रूप में इंडियन नेवी में शामिल कर लिया गया है। आगे देखते हैं जरा, कहा जाता है कि इसका जो 80% पूरा का पूरा समझिए जो आत्मनिर्भर भारत वाला कॉन्सेप्ट है, मेक इन इंडिया वाला कॉन्सेप्ट है, ये फुलफिल कर रहा है। लगभग 80% ऑफ पार्ट्स सारे इंडिजीनियस हैं, भारत में ही बने हैं, GRSE ने ही बनाया है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे देखते हैं जरा, साथ ही साथ इसके जो फीचर्स वगैरह हैं उसके विषय में इस न्यूज़ में डिस्कस किया गया है, उसे देखते हैं जरा। देखिए कहा गया है कि जो डीप वाटर हाइड्रोग्राफिक सर्वे वगैरह है उन सब चीज़ों में ये इसे महारत हासिल है, बहुत अच्छे से काम कर सकता है। और साथ ही साथ जो नेविगेशनल कनाल्स वगैरह हैं, रूट्स वगैरह हैं, उन सब चीज़ों को भी टारगेट कर सकता है। जो इंपॉर्टेंट फीचर जिसलिए इसे बनाया गया है उसमें ये सबसे बेस्ट काम करेगा, ऐसा GRSE का कहना है। आगे देखते हैं जरा, देखिए, ऐसा नहीं है कि INS Sandhayak पहली बार इंडियन नेवी में शामिल हुआ है, इससे पहले भी हमारे पास INS Sandhayak था जो 40 सालों तक काम करके 2021 में ही, जून 2021 में ही डिकमीशनड हो गया है, जिसे मतलब सेवा मुक्ति मिल गई है, अब रिटायरमेंट मिल चुका है। ऐसे में समझिए INS Sandhayak का जो ऑलरेडी 40 ईयर सर्विस दे चुका है, उसी कड़ी में अगला हमारा INS Sandhayak जुड़ चुका है और मे बी उसकी जो ग्लोरी है, उसके नाम की जो इज्जत है, उसे बनाए रखेगा। आगे देखते हैं जरा। ऐसे में जरा हम GRSE के विषय में देख लेते हैं, आखिर ये GRSE क्या है। जो GRSE है हमारा, ये 1884 में ही बना था, समझिए 100 साल से भी ज़्यादा पुरानी कंपनी है ये। और स्टार्टिंग में जब ये बनी थी तो ये एक सिंपल सी वर्कशॉप रिपेयर कंपनी थी, छोटी मोटी कंपनी थी, कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं थी। लेकिन हम बाद में देखेंगे कि 1934 में इसे इंडियन कंपनी एक्ट 1913 के तहत रजिस्टर किया गया और इसका नाम दिया गया गार्डन रीच वर्कशॉप GRW। तो उस समय तक GRW था, फिर स्वतंत्रता के बाद हम देख रहे हैं कि इसका 1960 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्वायर कर लिया। अब ये गवर्नमेंट कंपनी PSU बन गई, जो करंट में PSU भी है। ऐसे में इसी GRSE ने 1961 में देश का पहला INS, जिसे अजय के नाम से हम जानते हैं, इसी GRSE ने बनाया था और देश को गौरी, देश की जो गरिमा थी उसे बढ़ाया था। आगे देखते हैं जरा, ये जो GRSE कंपनी है हमारी, ये मिनी रत्ना कैटेगरी की कंपनी है। एक मिनी रत्ना, महारत्ना, नवरत्ना होता है, उसे हम अलग से डिस्कस करेंगे, बस इतना याद रखेंगे फैक्ट के तौर पर कि ये मिनी रत्ना कंपनी है। कौन? GRSE। तो फिर आगे मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक या न्यूज़ के साथ। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.